आज हम म्यूकस एस्टक्टर बलगम निकालने वाले उपकरण का प्रियोग करना सीखेंगे सबसे पहले शिशु को सूखा व सही इस्थिती में रखें उसके कंधे के नीचे तै किया हुआ तॉलिया रखें तथा उसका सिर बाहर की ओर निकला हुआ रखें म्यूकस एक्स्टक्टर का एक्सपायरी डेट देखें म्यूकस एक्स्टक्टर को रोगानू रहित रैपर से बाहर निकालें नली में लगे माउट पीस को आप अपने मूह में लगाएं दूसरे सिरे को कम से एक हाथ की लंबाई की दूरी से पकड़ें नली के सिरे का उंगली बराबर भाग सिशू के मूह में डालें तथा कुद सेकेंड तक खीचें सिरे को उसके मूह में चारों ओर घुमाएं ताकि सारा द्रव निकल जाएं सिशू यदी रोने लगे और सामान्य तरीके से सांस ले तो रुकें यदी ऐसा नहीं हैं तो अगला चरण अपनाएं अगले चरण में नली का तरजनी उंगली के बराबर का भाग सिशू के गले में डालें तथा उसके गले में फंसे द्रव को धीरे धीरे खीचें सिशू यदी रोने लगे और सामान्य तरीके से सांस ले तो रुकें यदी ऐसा नहीं तो अगला चरण अपनाएं साफ नली को सिशू के गले तथा मूँ से बाहर निकालें तथा अगले सिरे को उसके एक नथुने में डाल कर हलके से अंदर की ओर खीचें यह क्रिया दूसरे नथुने में भी करें सांस सामान्य हो जाने पर म्यूकस एक्स्ट्रैक्टर को उचित इस्थान पर फेंग दें दोबारा इस्तमाल ना करें